तेरी माराज तुमें राणी बुलबाबे सें और घंटु हो गए जारे कमारे में तरत पता देंशें और ये कला मन दिये भानू और रांकेस दूद पीने को भी स्पाज देते हैं ए दर्ग बताबी से मेरे राजा ने एद में पुलाबे सें ठंके हो गई चारी कमरे में बंदे दादे सें और मारे में कमरे ज़र से कसली अरो तार धरी गलेकी अच्छा इतनी सब्द भीमार है अरो दूप के पसली पसली ए दूप के पसली पसली ना में भर भी दिना आबे सें हमके होगे चारी की मरे में हलो और ये 20 रुपाय मोहद अब इस पर कवतान लिखने आब 20 रुपाय कव्तान अब इसमें मोट और 20 रप्या मैं इसमाल इसमें सतोर से में लिए देते हैं और कहना है आरे जिस सदम आपके ताई ने घोड़ा भी आरे खुशा होए दिया और बीच प्याहा आरे कागा काओं आरे शेक्स प्ला ये तुझे की चाहा हाँ हालो यह आगए 20 रप्याह चरंशेंग धीरपुर के रहने वाले और 20 रप्याह सोन पाल ये दूनी के रहने वाले ये दोनों लोग 40 रप्याह मंद्र के हेत में डान करते हैं महाराज कहने का मतलत जंदू चली शक्त बीबार हैं तुम मतलब पूचत रहाँ तहलो एक दो तीन हुआगी राने अरे ये तो बात खोलो ना चाहिए अच्छा चलो मैंने ये तो लंबो खटिया पाओ जादो ठैर जा खटिया को पाओ ना वह है काईब शूल काईब शूल बोलते हैं उससे अरे काईब शूल पगली अच्छा तबी कोई फादा नहीं हुआ चलो मैं तुमारे साथ चलता हूँ चलिए आजाओ और कैसा जादो किया तुने कोजा तुमारे साथ चलो पैयाये गई जिए के देए लिए बीस रुप्या सोक्लाल सिर्दा के रहने माले यह बीस रुप्या मुश्का करते हैं मैं हाथ जोड़ने मुश्का करता हूं ठीके बारा निजू मैं बुला लाइए अशा है आप बला लाइए तो आप राजमान हो जाओं जाओंगी मैं देखाओंगी या तिम कहा करा और दो जाओंगे जाओंगे मैं समाथ आओंदेओं कोई बात वहरिये तो ज्यादा बाद पहो का आप दो मैंने क्या पति देव कि सरण चुई आपकी कचैरी में कोई आया हाँ दो मुशा पर आये थे कौन थे देश बंगा लेकर हिन्वे नहीं ब्रामन घर के लला भूल कमर की लाइज लगा है तो उसे लगन पत्र में मैंने देखा दान देज काभी लिखा है और लड़ाई की सर्ते कुछ ऐसी लिखी है जिससे कि मैं साधी कमर की कर नहीं सकता हूँ फिर क्या हुगा वो भगा दिये है यानि मार के भगा दिये है आँ मैंने हैं से निकाल दिये हैं मतलब क्या है मतलब तो है मतलब बतला मेरे लिए क्यों बलवाया आपना पाशाब जी आपती देखे बाल मां उट बैठी बिजनार बाल मां बाल